नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों अपना मोबाइल फोन से PAN card में हम किस प्रकार से करेक्शन कर सकते हैं, जैसे नाम, address, date of birth, gender, photo, email ID, mobile number, signature, ये सारा चीज को अगर आप खुद से अपडेट करना चाहते हैं PAN card में मात्र पांच मिनट के अंदर, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। इस वीडियो में हम बहुत ही आसान तरीका से बताने वाले हैं जो घर बैठे आप करेक्शन कर सकते हैं, तो उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है PAN Card correction, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दो लिंक देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों अगर आपका PAN card NSDL से बना हुआ है तो फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करना है, या फिर अगर आपका PAN कार्ड यूटीआई से बना है तो सेकेंड वाले लिंक पे क्लिक करना है। और आपको कैसे पता करना है कि मेरा PAN कार्ड एनएसडीएल से बना है या फिर यूटीआई से बना हुआ है, तो पैन कार्ड का बैक साइड में लिखा हुआ रहता है। तो चलिए हम फर्स्ट वाले लिंक पे इस प्रकार से क्लिक कर देते हैं। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले इस प्रकार से नीचे चले आना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सिलेक्ट, सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है करेक्शन के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे सबसे पहले कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है इंडिविजुअल, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे सबसे पहले नेम के टाइटल को सिलेक्ट कर लेना है। इस बॉक्स में अपना लास्ट नेम को टाइप करना है, फर्स्ट नेम को टाइप करना है, मिडिल नेम है तो टाइप करना, नहीं तो छोड़ देना है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे ईमेल आईडी को टाइप कर लेना है, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप कर लेना है। इंडिया में रहते हैं तो यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे अपना पैन नंबर को टाइप करना है, इस बॉक्स पे टिक आउट करना है, नीचे चले आना है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक टोकन नंबर मिल जाता है, तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट करके यहाँ पे रख लेना है। उसके बाद यहाँ पे दिख जाता है कंटिन्यू, कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। PAN card में करेक्शन करने के लिए चार स्टेप दिया गया है। चार स्टेप में आप PAN card में करेक्शन कर सकते हैं। PAN card में करेक्शन करने के लिए यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन दिया गया है ई के वाई सी के द्वारा। अगर ई के वाई सी के द्वारा करते हैं तो जो आपके आधार कार्ड में डिटेल्स होगा वही डिटेल्स सेम आपके पैन कार्ड पे देखने के लिए मिलेगा। दूसरा ऑप्शन जो है कि डॉक्यूमेंट को स्कैन करके अपलोड करके आप जो है कि PAN card में करेक्शन कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन दिया गया है कि फिजिकली डॉक्यूमेंट को आपको सेंड करके आप PAN card में करेक्शन कर सकते हैं। तो इसमें से बेस्ट रहेगा सेकेंड वाले ऑप्शन। तो चलिए इसमें से हम सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं।
उसके बाद इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। पैन कार्ड में करेक्शन हो जाएगा तो क्या आप फिजिकल पैन कार्ड अपना एड्रेस पर लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। अब यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है। आधार कार्ड का लास्ट फोर डिजिट नंबर यहाँ पे टाइप पे कर लेना है। आधार कार्ड पे जो आपका नाम होगा यहाँ पे नाम को टाइप करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि अगर आप पैन कार्ड में नेम को चेंज कर रहे हैं तो सबसे पहले क्या करना है, इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है और जो पैन कार्ड पे आप नाम रखना चाहते हैं उस नाम को यहाँ पे टाइप कर देना है। या फिर दोस्तों अगर आप पैन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना चाहते हैं तो इस बॉक्स पे टिक आउट करना है और जो डेट ऑफ बर्थ रखना चाहते हैं इस बॉक्स में सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट करना है और अगर आप फोटो सिग्नेचर चेंज करना चाहते हैं तो दोस्तों इस दोनों बॉक्स पे टिक आउट रहने देना है। अब यहाँ पे अपना फादर्स नेम का लास्ट नेम को टाइप करना है, फर्स्ट नेम को टाइप करना है, मिडिल नेम है तो टाइप करना, नहीं तो छोड़ देना है। मदर्स नेम अगर आप देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लास्ट नेम को टाइप करना है, फर्स्ट नेम को टाइप करना है, मिडिल नेम है तो दे देना है, अगर नहीं है तो छोड़ देना है, ये ऑप्शनल है। पैन कार्ड पे किसका नाम रखना चाहते हैं, फादर्स नेम या मदर्स नेम, जिसका रखना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि आप किसका एड्रेस देना चाहते हैं, रेसिडेंस या ऑफिस का, यहाँ से सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे अपना फुल एड्रेस को फिलअप कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से नीचे चले आना है। और दोस्तों अगर आप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहते हैं तो इस बॉक्स पे टिक आउट करना है। यहाँ पे कंट्री कोड को आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर को टाइप करना है जो आप पैन कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हैं और यहाँ पे ईमेल आईडी को टाइप पे कर लेना है जो पैन कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हैं। और दोस्तों अगर आपका एक से ज़्यादा पैन कार्ड बना हुआ है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले इस बॉक्स पे टिक आउट करना है और पैन नंबर को टाइप करके नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है जिसमें कुछ आपको डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिख जाता है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी। तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है, सबसे पहले यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेना है। तो मेरे पास आधार कार्ड है, तो चलिए आधार वाले ऑप्शन को हम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। इस प्रकार से हम टाइप करते हैं आधार, तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है आधार। तो यहाँ पे देखिए आधार वाले ऑप्शन को हम सिलेक्ट कर लिए। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सिलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है proof of address. Address proof में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है, तो मेरे पास आधार कार्ड है, तो आधार कार्ड को सिलेक्ट करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है proof of date of birth में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है, तो मेरे पास जो है ये आधार कार्ड है, तो आधार कार्ड वाले ऑप्शन को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे दिख जाता है प्रूफ ऑफ पैन। अगर आप पैन कार्ड देना चाहते हैं तो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है, अगर नहीं है तो आपको नो डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेना है।
यहाँ पे अपना नाम को टाइप करना है। यहाँ पे दिख जाता है सिलेक्ट, सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको टाइप करना है कि पैन कार्ड में करेक्शन करने के लिए आप कितना डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट किए हैं, तो यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है। तो दोस्तों हमने एक डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट किए हैं, सिर्फ आधार कार्ड, तो यहाँ पे एक टाइप कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना प्लेस के नेम को टाइप करना है। अब यहाँ पे अपना फोटो को अपलोड करना है, जो आप पैन कार्ड पे फोटो को रखना चाहते हैं उसको यहाँ पे आपको अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। तो अपलोड करने के लिए या प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे पैन कार्ड में जो आप सिग्नेचर रखना चाहते हैं, प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करके सिग्नेचर को आपको अपलोड करना है। इसका साइज यहाँ पे बताया गया है, इसी साइज के अंदर आपको अपलोड कर देना है। यहाँ पे दिख जाता है अपलोड, अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अपलोड हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे आपको आधार कार्ड को अपलोड करना है, तो प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करके फाइल को सिलेक्ट कर लेना है, अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे दिख जाता है सबमिट, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अगला पेज इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, फर्स्ट का एट डिजिट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार सही तरीके से चेक कर लेना है कि जो भी हमने डिटेल्स को फिलअप किए हैं सब कुछ डिटेल्स अगर सब कुछ सही है तो आपको क्या करना है, सबसे लास्ट में चले आना है और यहाँ पे दिख जाता है प्रोसीड, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर इसमें किसी भी प्रकार का एडिट करना है तो यहाँ से आप जो है कि एडिट कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे पेमेंट करने के ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है जिससे आप पेमेंट करना चाहते हैं उस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से नीचे चले आना है, आपको एक सौ छह रुपये नब्बे पैसा आपको पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे दिख जाता है I agree का बॉक्स, इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है और यहाँ पे दिख जाता है प्रोसीड टू पेमेंट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे दिख जाता है पे कंफर्म, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको पेमेंट कर देना है। तो जैसे पेमेंट सक्सेसफुली हो जाता है तो दोस्तों फिर आपको यहाँ पे आधार कार्ड को वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई करने के लिए इस बॉक्स पे टिक आउट करना है। यहाँ पे वर्चुअल आईडी या फिर अपना आधार नंबर को टाइप करना है, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पे टाइप करना है, वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से एक रिसीविंग डाउनलोड हो जाता है तो इसे सेव करके रख लेना है। उसके बाद दोस्तों पाँच से सात दिन के अंदर आपके पैन कार्ड में करेक्शन हो जाता है और दोस्तों फिजिकल पैन कार्ड को दो सप्ताह के अंदर आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से आप पैन कार्ड में किसी भी प्रकार का करेक्शन कर सकते हैं घर बैठे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।